हजारों लाखों करोड़ों दिलों की धड़कन यानी कि sapna choudhary हमारे साथ हैं। आप सभी का स्वागत, आपका इस्तकबाल सर, स्वागत आप सभी का और बहुत बहुत स्वागत करते हुए कुछ सवाल आपसे हम पूछना चाहेंगे, हमारी मंडली आपसे पूछना चाहेगी। अ, पहली बात, कैसा लग रहा है आपको IAAN में आकर? और दूसरी बात, ये फिल्म क्या है, इस फिल्म की कहानी क्या है और किस तरीके से आप देख रहे हैं आपके पहले कदम के रूप में?
पहले तो मुझे यहाँ आकर बहुत अच्छा लग रहा है, आप लोगों से सभी से मिलकर बहुत अच्छा लग रहा है। दूसरे सवाल का जवाब, फिल्म स्टोरी क्या है वो मैं बताऊंगी नहीं, वो आपको जाके देखनी पड़ेगी। <laughs> अगर मैं बता दूंगी तो आप जाएंगे नहीं।
बिल्कुल जाएंगे मैम, हमारा वादा है और आपका भी एक वादा हमने लिया हुआ है पहले से कि वो फिल्म हम साथ में देखेंगे।
बिल्कुल साथ में देखेंगे। पंद्रह दिसंबर को ये रिलीज़ हो रही है और फिफ्टीन दिसंबर को ही मैं आप लोगों के साथ देखूंगी इसको।
नमस्ते मैम, सबसे पहले सिंगर, सिंगर से डांसर और अब बॉलीवुड का सफ़र, तो इस सफ़र के बीच में क्या बदलाव हुआ और क्या टर्निंग पॉइंट रहा आपके जीवन का?
ट्रेंडिंग पॉइंट ये रहा कि पहले सिंगर, सिंगर से मैं बनी फिर डांसर, डांसर से अब बॉलीवुड। ये तीनों मेरे लिए सेम सेम है, क्योंकि एक आर्टिस्ट के लिए काम ना तो छोटा होता ना कभी बड़ा होता। तो जिस मासेस ने मुझे सब कुछ दिया है मैं उसको कभी छोटा नहीं कहूँगी, वो मेरे लिए हमेशा बॉलीवुड से ऊपर रहेगा, क्योंकि मैं इसी की जानी मानी हस्ती हूँ, आप लोगों ने ही मुझे बनाया है। तो मेरे लिए सब सेम है, सिंगिंग भी सेम है, डांसिंग भी सेम है और बॉलीवुड का सफ़र भी सेम है।
अ, sapna choudhary जब नाम आता है तो जहन में एक सवाल आता है और एक उम्मीद आती है कि आज गांव की छोरियां उठ रही हैं। गांव की छोरियां जिन्हें हम कहते थे कि चौके चूल्हे और उस चौखट की बांधी हुई लड़की है, उसने सारे स्टीरियोटाइप, सारे जो कहानियां हैं वो तोड़ दी हैं। आज आप सामने आई हैं, आप कई लोगों के आइडल हैं, तो आपको लगता है कि आने वाले टाइम में हजारों sapna choudhary इस देश में आएंगी?
हाँ बिल्कुल, मैं ये कहूँगी कि जो हॉबी हो उसी को प्रोफेशन बनाएं, ये आपके लिए इजी होगा। हॉबी को प्रोफेशन बनाना और उसके थ्रू नाम कमाना बहुत इजी हो जा इजी हो जाता है। जिस चीज़ में इंटरेस्ट ना हो बिल्कुल ना करें, क्योंकि आप बंध के रह जाएंगे। अ, अगर डांसिंग में, सिंगिंग में, एक्टिंग में इंटरेस्ट है तो पक्का सामने आए और sapna choudhary नहीं, अपना नाम बनाए।
छोरियों को इतना मतलब लड़कियों को इतना मौका नहीं मिलता कि वो आगे जाएं और फिल्म इंडस्ट्री में तो ख़ास तौर से वो इतना नहीं कर पाती है, लेकिन आप ही, आप भी उसी भीड़ में से निकल के आगे आई हैं और इतनी आगे आ गई हैं, तो आपको कैसा लगता है और आपको लगता है कि वहाँ की लड़कियों को मतलब मौका देना चाहिए?
आ, अब हरियाणा वैसा नहीं रहा जैसा आप अब सोच रहे हैं। अब हरियाणा की लड़की हर चीज़ कर रही हैं, हरियाणा नॉर्थ इंडिया बेसिकली मैं बोलूँगी कि नॉर्थ इंडिया वैसा नहीं रहा। अब जितनी मान्यता लड़कों को दी जाती थी उससे कहीं ज़्यादा मान्यता आज लड़कियों को नॉर्थ इंडिया में मिलती है, उनको पूजा भी जाता है। वो छोटी सोच होती है लोगों की, भ्रूण हत्या करवाना, ये वो वो हम उस चीज़ को एग्जिट ही नहीं करने देंगे अगर अपनी लाइफ में, तो वो कभी भी नहीं होंगी। तो जितनी ज़रूरत हो उतना लीजिए, एक्स्ट्रा छोड़ दीजिए।
हम IAAN के बारे में आपका एक्सपीरियंस जानना चाहेंगे। IAAN को क्या आप टिप्स देना चाहेंगे, शुभकामनाएं देना चाहेंगे और आपको कैसा लग रहा है IAAN में?
आ, यान में आके मुझे पहले मुझे नहीं पता था कि मास का कॉलेज है, एक तरीका एक तरीके का कॉलेज है, तो मुझे सभी बच्चों से मिलके बहुत अच्छा लगा। और मेरे को जहाँ सीटी बजती है वहाँ बहुत अच्छा लगता है, <laughs> तो मैं सीटी बजाना ज़रूर सीखूँगी। बहुत कोशिश कर ली पर आती ही नहीं, मैं परेशान हो गई हूँ, आती नहीं, आती नहीं, आती नहीं। लेकिन बच्चों से मिलके यहाँ बहुत अच्छा लगा क्योंकि हर तरीके के इंसान हैं यहाँ पे, अच्छे, सारे अच्छे। ज़िंदगी में आपको हर जगह हर इंसान कुछ ना कुछ सिखा के जाएगा, चाहे वो आपकी ज़िंदगी में पाँच मिनट के लिए क्यों ना आया हो। तो सीख लीजिए हर तरीके से, हर इंसान से, हर जगह से, आपको आगे बहुत इजी हो जाएगा काम करना। तो मुझे भी यहाँ से सीख मिली कि मासेस के लोग ऐसे भी होते हैं।
ये थी हमारे साथ सपना चौधरी, जो आज एक नाम नहीं है, वो सपना जो अपना लगता था अब उसको हकीकत में बदलने की एक उम्मीद जो जागी है वो कहीं ना कहीं सपना चौधरी के कारण जागी है। IAAN TV की खास पेशकश में हैंगओवर और सपना चौधरी के साथ ये सफ़र चलता रहेगा, लेकिन आने वाली फुटेजेस में। तब तक देखते रहिए IAAN TV. नमस्कार।